ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको षट्तिला एकादशी के बारे में जानकारी दूंगा। षट्तिला एकादशी के दिन बन रहे हैं बहुत ही अच्छे शुभ योग। इसी दिन से सात राशियों का भाग्योदय शुरू हो जाएगा। सभी राशि वाले उपाय करें। जो उपाय मैं आपको बताने वाला हूं, इससे पुत्र धन की प्राप्ति होगी, वह आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। धन बढ़ेगा, सुख और समृद्धि बढ़ेगी, जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानी आपके दूर होंगे। एकादशी का दिन सबसे बड़ा दिन होता है, उसमें भी षट्तिला एकादशी के दिन तो बड़ा ही महत्व है। इस दिन तिल से छह कार्य किए जाते हैं, जिनका कि शास्त्रों में बड़ा वर्णन मिलता है। इस दिन सुबह स्नान करते समय जल में गंगा जल डाल करके तिल डाल के स्नान करें। उसके बाद में आपको पितरों का पूजन करना है। पितरों के नाम से पीपल वृक्ष पर जल चढ़ा के आए। पितरों के नाम से पीपल वृक्ष पर आपको जल चढ़ाते समय थोड़े से तिल डाल करके जल चढ़ाना है। वहाँ पर दीपक जलाएं, परिक्रमा करें, थोड़ा सा प्रसाद भी वहाँ पर पितरों के नाम से चढ़ाएं। इससे पितृ प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं और जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाते हैं। इस दिन भगवान कृष्ण को स्नान कराएं, उनके सामने केले का फल रखें और उनके सामने बैठ कर के संतान गोपाल मंत्र का जाप करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें और भगवान के सामने केले का फल, साथ ही तिल और गुड़ के लड्डू बना करके चढ़ाएं और वह प्रसाद के रूप में खाएं। इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। आ रहे सारे कष्ट और परेशानी आपके दूर हो जाएंगे। इस दिन भगवान शिव का अभिषेक करें और भगवान को धतूरे का फल चढ़ाएं। भगवान को धतूरे का फल चढ़ाएं और तिल भी भगवान शिव को इस दिन चढ़ाएं। भगवान के सामने चौमुखी दीपक जलाएं, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें, षट्तिला एकादशी कथा का श्रवण करें। इस दिन हनुमान जी के सामने भी आपको एक दीपक जलाना है, इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। इस दिन गौ माता को केले का फल और गुड़ जरूर खिला के आए, एक वस्त्र उड़ा के आए। इससे आपके पुत्र की मनोकामना, धन की मनोकामना पूरी होगी। मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, साथ ही मकर राशि और कुंभ राशि, ये राशियां इस दिन बेहद ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली है। इसी दिन से इनका भाग्योदय शुरू हो जाएगा। इनमें से सात राशि तो बेहद ही भाग्यशाली है, लेकिन नौ राशियां हैं जो बहुत ही ज़्यादा लकी रहने वाली हैं।